साथ राजियों में हुए उप्चनाओं के नतीजे बेहत शांदार है इंडिया गटबंधन 13 में से 10 सीटे जीता है एक पर एक इंडिपेंडनेंट की विजे हुई है भारतिय जन्ता पाटी वाले 13 सीट लड़े थे 11 सीट पर हा रहे हैं मात्र दो जीते हैं ये देश सिरे से बीजे पी को नकार रहा है ये देश नरेंदर मोदी को एक महीने के अंदर ही एक और बड़ा संदेश दे रहा है और फिर से कह रहा है कि हमें नफरत की हिंसा की वैमनसी की उल जलूल की बातों की राजनिती नहीं चाहिए हमें अमन चाहिए, हमें शांती चाहिए, हमें चैन चाहिए, हमें महब्बत चाहिए, हमें प्रगती चाहिए ये देश कह रहा है कि नीट पर चर्चा चाहिए, ये देश कह रहा है कि मणीपुर के घाव पर मरहम चाहिए ये देश कह रहा है बेरोजगारी और महगाई से निजात चाहिए एक संदेश प्रमू ने भी दिया है पहले अयोध्या हारी बीजेपी और अब बद्रीनाथ धाम हार गई यही नहीं बीजेपी अयोध्या ये सब राम जी से संबंदित जगह हैं अयोध्या, सीतापुर, बस्ती, प्रयागराज, चित्रकूट, कोपल, नासिक, राम टेक, रामेश्वरम सब हारते हुए अब बद्रीनाथ भी हार गई उत्रा ख़ट में हम दो सीड़ जीते मंगलोर और बद्रीनाथ धाम की कहने वाले बीजेपी के कह रहे हैं, मंगलोर में मुस्लिम जादा है बद्रीनाथ में तो 98% हिंदू है क्या कहिएगा, वहां क्यूं हार गई और मंगलोर में जो प्रशासन के साथ मिलकर गंद करी थी चुनाओ के दोरान, जो रक्तरंजन किया था जो मुस्लिम मतदाताओं को जबरल वोट नादी ने दिया था उसका परिणाम सामने है, बीजेपी सिरे से हार गई है हिमाचल प्रदेश में भी लोगों की हिमाचलियत को ललकार दिया था जनादेश का असम्मान किया था, सरकार को गिराने का कुछसित प्रयास किया था जिन तीन सीटों पर निर्दलियों का इस्तीफा दिला कर चुनाओ कर आया गया उन में से दो कॉंग्रेस ने जीत ली तो हिमाचल ने भी खड़े होकर कहा कि हमारे जनादेश हमारे मताधिकार के साथ असम्मान मत कीजिए, हमारी हिमाचलियत को मतलल कारिए ये देश जाग चुका है इस देश का हिंदू इस देश का मुसल्मान इस देश के युवा महिला किसान मजदूर सब जाग चुके हैं और वो एक स्वर में कह रहे हैं कि देश में राजनीती हमारे मुद्दों पर हमारी चीजों पर होनी चाहिए और वो एक स्वर में नरेंद् गटबंदन के साथ खड़े हैं, मुखबत वाले लीडर के साथ खड़े हैं, मुद्दों को उठाने वाले लीडर के साथ खड़े हैं, वो राहुल गांधी के साथ खड़े हैं, वो हमारे घटक दनों के साथ खड़े हैं, वो खड़े होकर निश्पक्ष तोर से ये कह रहे हैं कि ये देश महबबत से, शांती से और न्याय से चलेगा अन्यथा हम सबक जरूर सिखाएंगे